Hello students, welcome to the future academy. We are here for a better future. Let's learn, let's start the video. So आज के इस सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं आपका बोर्ड के एग्ज़ाम में या फिर आपके स्कूल के एग्ज़ाम में एक प्रश्न पूछा जाता है describe the picture in about fifty words. ये थर्टी वर्ड्स में भी हो सकता है, छोटे स्टैंडर्ड में कम शब्दों में लिखना होता है, बड़े स्टैंडर्ड में थोड़े ज़्यादा शब्दों का आपको यूज़ करना होता है, ज़्यादा सेंटेंस बनाने होते हैं। तो आपको एक बेसिकली एक चित्र दिया गया होता है, एक पिक्चर होता है, उस पिक्चर में आप क्या क्या देख सकते हो वो आपको बताना है लिख के सेंटेंस के अंदर। ये बेसिकली यहाँ पे एक ड्राइंग रूम का पिक्चर है, आप देख सकते हो स्क्रीन पे तीन चार लोग बैठे हैं, तीन लोग बैठे हैं जनरली। एक टीवी सेट है, एसी है, यहाँ पे पर्दे लगे हुए, दीवार पे क्लॉक लगी हुई है, तो आप ये सब देख सकते हो। तो इसको हमें डिस्क्राइब करना है फिफ्टी वर्ड्स के अंदर, पचास शब्दों के अंदर हमें इसको डिस्क्राइब करना है। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो एंड तक देखे, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, दूसरों को शेयर भी करिए। और चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। This is a picture of living room of a house. It is a big room. The family is sitting on the sofa and watching TV. There is a big table in the center of the room. There is a telephone next to the TV. The room has big windows with curtains. There is a lamp near the window. There is a clock on the wall. The room has an AC too. There is a beautiful chandelier right in the middle of the room. So so, यहाँ पे हमने इस पूरे हॉल या फिर ड्राइंग रूम का डिस्क्राइब कर लिया है कि क्या क्या चीज़ें यहाँ पे है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। वीडियो कैसा लगा ये भी लिखना, और अगर आप ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। Thank you so much all of you for joining this session. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए वीडियो के साथ, तब तक टेक केयर, बाय।